Network Marketing समझाई कैसे जाए इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक स्टोरी सुनाने वालो एक ऐसी कहानी जो इंस्पार कर सकती है किसी भी इंसान को Network Marketing में जॉइन करने के लिए और अगर आप जानना चाहते हैं वो स्टोरी क्या है और क्या आपको सामने वाले शक्स को बताना है जिससे वो आपके साथ जॉइन कर ले तो ये वीडियो आप एंट तक जरूर देखना अब ये वीडियो किसी अजनभी के बारे में नहीं है ये वीडियो उस व्यक्ति के बारे में है जिन्हें आप च्छे सा जांते हैं ये विडियो है धीरुबाई अम्मानी जी के बारे में आपको पता है धीरुबाई अम्मानी जी पेट्रोल पंपे काम किया करते थे और जब वो पेट्रोल पंपे काम करते थे mindset उनका एक businessman वाला ही था उनका mindset कभी भी नौकरों वाला नहीं था, इंप्लोईस वाला नहीं था, उनका mindset था कि मुझे कुछ बड़ा करना है, तो पेट्रोल पंपे जब काम करते थे, तब वो एक opportunity के तलाश में थे, कि मुझे कुछ और मिल जाए कि मैं अपनी job के साथ साथ भी कर सकूँ, तो एक शाम हुआ किया, एक खिलोने वाले को बोला, कि जरा इधर आओ, कितने का है ये खिलोना, उस शक्स ने बोला, ये खिलोना सो रुपे का है, धीरुभाई मानीज ने बोला, अरे मैं इस खिलोने को खरीदना नहीं चाहता हूँ, मैं भी तेरी तरह बेचना चाहता हूँ, ये बता तुझे कितने क पड़ा मैं भी तेरे साथ यही काम करूँगा मेरी शिफ्ट ओवर हो जाती है पांच बजे मेरे पास तीन घंटे का टाइम होता है तो पांच से आठ के बीच में मैं भी तेरे साथ यह खिलोने बेचना चाहता हूं तो उसने का यह खिलोना में सत्तर रूपेगा लाता हूं यहाँ पर होल सिलर की दुकान है वहां से में लेकर आता हूं मुझे बचतें, उन्हों ने पूछा कि कितने खिलोने बेच लेते हो ।ुम दन मे उघonstри दस खिलोने कभी 15 खिलोने उन्हों बिच जाते हैं थो मिनिमाम बाता हूं कौन सी दुकान से तुम खिलोने लेकर आते हैं अब दी रूबाइ अमानी जी चले जाते हैं उस दुकानदार के पास जिससे वह खिलोने वाला खिलोने खरीद था अब वह वहूलसेलर सेम रेड बोलता है धीरुबाइयमानी जी को कि 70 रुपे का खिलोना पड़ेगा तो नुर फ्री सकते हो जितने चाहू उतने तो धीरुबाइयमानी जी बोलते है मुझे तुमसे 10 खिलोने नी चाहिए है मैं तुमसे कई खिलोने लेना चाहता हूँ और एक ही बार में पहला ओर्डर सो खिलोने से जादा कर दूँगा अब मुझे बताओ कि कितने का मुझे प्राइस पड़ेगा और मैं रोज तुम से सो खिलोने खरीदूँगा अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हें एक खिलोना पचास रुपे का देखूँगा सत्तर की जगा पचास का देखूँगा धीरुभा यमानी जी बोलते हैं ठीक है मैं कल आउँगा अपने साथ कुछ लोगों को लेकर आप उन लोगों को खिलोने देदेना सत्तर रुपे के हिसाब से और जो 20 रुपे बचेंगे मतलब मेरी 50 रुपे में आपसे बात हो गई है जो 20 रुपे बचेंगे वो मैं आपसे बात मिलूँगा आप उन्हें 70 रुपे का देदेना अब धीरु भाई मानी जी क्या करते हैं अपने पेट्रोल पंपे वापे जाते हैं वहाँ पे जो 10-12 वर्कर्स काम करते थे उन सब को बोलते हैं कि हम अपनी शिप्ट के बाद पार्ट टाइम में खिलोने बेच सकते हैं और खिलोने बेचने के साथ साथ होगा क्या कि हमारी यहां से तो एक पगार आई रही है हमारी salary तो आई रही है, salary के साथ साथ हम एक extra income आ जागी एकर हम खिलोने बेचेंगे तो हम red light पे खिलोने बेच सकते हैं, हम यहाँ पे खिलोने बेच सकते हैं, हम petrol pump पे जो गाड़ी आती हैं उन पे खिलोने बेच सकते हैं, यहाँ पे हमारी कमाई हो जाएगी तो सारे लोग कहते हैं तो बहुत बढ़िया बात है हम सब चलते हैं तो उन सब के सब लोगों को लेकर चले जाते हैं उस होल सेलर के पास हर इंसान दस खिलोने खरीद लेता है अब दस लोग वहाँ पर पहुंच जाते हैं और दस लोग दस खिलोने खरीद लेते हैं तो कितने के बाद जाके बेचते हैं हर इंसान को कितने रुपे बच रहे हैं एक acknowledging लोगों लarme किया आप दस लोगों से उन्हें कितनी कमाई हो रही है ये जानते हैं एक इंसान से उन्हें एक खिलोने के ऊपर 20 रुपे की कमाई होती है बिना कुछ किये apply ओन्होंने फ obtain और अगर वह 10 खेंड से गो 100 कमायी होतीह अर दस लोग जब 10 खिलोने खरेचते हैं मतला सो खिलोने विकते हैं तो उनकी 2000 रुपे कीकमायी होती वह लोग मेंद करके तीन गंटे पार ताइम मेनद करके दस खिलोने बेच रहे हैं और यहां पर एक बार मेहनत करके धीरू भाई अम्मानी जी के कितने खिलोने भिक रहे हैं 100 खिलने पिकरे और यहां पर वह 2000 कमा रहे हैं यह फरक होता है यह एक इनसान जो खुद मेनध करके पैसे कमाता है और एक इनसान जो एक सीस्टम क्रियेट करता है यहां पर इस स्टोरी के अंदर धीरु भाय यह मानी जी ने क्या किया एक सिस्टम बनाया एक एक network बनाया, एक network create किया, अकेले काम नहीं किया, अब आगे क्या होता है, इसे जानी है, और लोग जानने लग जाते हैं कि भई, तुम लोग जो petrol pump पे काम कर रहे हो, यह खिलोने बेचते हो, उसमें फाइदा क्या होता है, तो दूसरे petrol pump के लोग भी inspire हो जाते हैं कि हम भी यह करेंगे, अभी तो एक petrol pump के लोग खिलोने बेच रहे थे, अब 3-4 petrol pump और साथ में थे, वो सब लोग भी आके धिरुभाई अमानी जी से मिलते हैं कि यह काम कैसे हो सकता है, धिरुभाई अमानी जी सेम काम करते हैं कि होलसेलर के पास ले जाते हैं, और जैसे यह बढ़ जात है, वो यह नहीं कहती है, कि आप अकेले महनत करो, आप जाके products बेचो या आप जाके खिलोने बेचो, या आप जाके plan दिखाओ, वो कहती है, एक बार system create कर दो, लोगों को फायदा होगा, वो और लोगों को बताएंगे, उन्हें फायदा होगा, और लोगों को बताएंगे, और क्योंकि आपका margin जैसे कि धीरुवाई उमानी जी का wholesaler के साथ fix जो गया आपका company के साथ fix जो जाता है आपको पैसे आते रहेंगे और इसे recurring income बोलते हैं इसे passive income बोलते हैं बिना काम किये पैसा कमाना बोलते हैं इसे system build करना बोलते हैं और ये सब होता है network marketing के अंदर तो अगर आज तक आप ये सोच रहे हो कि मैं खुद बहुत काम करूँगा और पैसे कमाऊँगा तो आप गलस सोच रहे हो आप छोटा सोच रहे हो आज से बड़ा सोचना शुरू करो और आप network marketing में हो तो ये story आप अपने seminars के अंदर अपने लोगों के साथ इस वीडियो को share कर सकते हो जिस इंसान को आप network marketing समझाना चाहते हो उसे ये video share कर सकते हो कि actual में network marketing है क्या आप लोग network marketing में बहुत बड़ा business create कर सकते हो ये आप लिए उसके लिए आपने ये समझ लिया कि आपको passive income बनानी पड़ेगी अगर आप ये जानना चाहते हो कि अमीरी actual में wealth creation कहते किसे है तो यहाँ पे बहुत छोटी सी चीज़ है सिर्फ अगर आप काम करके पैसा कमा रहे हो तो आप wealth नहीं create कर पाऊगे वो कहते हैं कि अगर आपको सोते सोते भी पैसे आ रहे हैं तो आप actual में wealth create कर रहे हो if you are making money while you are sleeping then you are getting rich तो आप लोग network marketing में actual में ये करते हो आप लोग काम नहीं भी करते हैं तब भी पैसे कमाते हो क्यों आपका network काम करता है तो आपको ये story बहुत अश्य लगी तो जल्दी से story को को इस story को लोगों तक share कर पाए and लोग inspire हो पाएं network marketing में जुड़ पाएं और network marketing में बड़ा business build करने के लिए आपको बहुत कुछ सीखने की जुड़ होता है और सबसे पहली चीज है skill development आपको अपनी skills को develop करना पड़ेगा जो आपको आपकी company में नहीं सिखाई जाती तो वो कौन सी skills है जो आपको सीखनी है वो आपको सीखने को मिलेंगी इस course के अंदर जिसका नाम है bang on in network marketing ये एक ऐसा 84 days का training course है जो network marketing के अंदर आपको करोड़ पती बना देगा बड़ आपको इसकी जानकारी कैसे मिलेगी इस number पर phone करके इस number पर phone करके आप इस course की जानकारी ले सकते हैं और इस course को join कर सकते हैं और भी ज़्यादा detail में जानना चाहते हैं तो इस video की description में और comment box में PDF के link है उन्हें download करो और download करके आप पूरा पढ़ो हो कि क्या-क्या आपको सीखने की जरुत है जो आज आपको नहीं आता अब आगे बढ़ो और मैं आपको ये की चीज़ बोलूँगा कि आप network marketing के अंदर छोटा मस सोचना बड़ा सोचो धमाका करो और धमाका करने के लिए you can join this course network marketing में धमाका कैसे करें how to bang on in network marketing so call on the number job की स्क्रीन पर आ रहा है और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से subscribe कर लीजे notification bell पर click कर दीजे कि एक भी ऐसी वीडियो आप से मिसना हो मैं आप से मिलूँगा अगली वीडियो में till the time you go self कर दाद कर दाद कर दो